नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Instagram Post hide kaise kare. जी हाँ, आप अपनी पोस्ट हाइड कर सकते हैं और दोबारा अपनी प्रोफाइल पर ला सकते हैं जब आपका मन हो। जी हाँ, बस आपको ये छोटा सा वीडियो को पूरा वॉच कर लेना है। अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने Instagram पर। तो हम अपना Instagram ओपन कर लेते हैं। तो जैसे आप ओपन कर लेंगे फिर आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जितनी सारी आपकी पोस्ट होंगी तो सब शो हो जाएंगी। जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि जितनी सारी आपकी पोस्ट हैं तो सब यहाँ पर शो हो गई हैं। हम किसी एक पोस्ट को यहाँ पर हाइड कर देते हैं। जैसे हम ये पोस्ट ले लेते हैं, इसको हम हाइड करेंगे। जी हाँ, तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको आर्चीव का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो ये पोस्ट आपकी हाइड हो जाएगी। जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पोस्ट हमारी हाइड हो चुकी है। अगर आपको ये पोस्ट फिर से वापस लाना है तो आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको आर्चीव का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप आर्चीव पर क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको सबसे ऊपर स्टोरी आर्चीव का ऑप्शन होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको पोस्ट आर्चीव पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो जो पोस्ट हमने हाइड किया है तो यहाँ पर शो हो गई है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको शो ऑन प्रोफाइल, इस पर आपको क्लिक कर देना है। शो ऑन प्रोफाइल, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो ये पोस्ट आपकी प्रोफाइल पर यहाँ पर आ जाएगी। जी हाँ, एक बार आपको रिफ्रेश कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी ये पोस्ट यहाँ पर आ गई है। हम आपको अभी दिखा देते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे हाइड करना है, कैसे अनहाइड करना है बिना डिलीट किए हुए। जी हाँ, अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो हमें Instagram पर मैसेज ज़रूर करना। जय हिंद, जय भारत।